Hello, Jai Hind to each and everyone. My name is Vikrant Singh Pundir and I heartily welcome you all at Defence Wallah. जैसे कि आप सभी का NDA और सीडीएस का एग्जामिनेशन 1 सितंबर को है और एग्जामिनेशन हॉल में जाने से पहले आपके दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस अराइज कर रहे होंगे कि सर एग्जामिनेशन हॉल के अंदर OMR Sheet को किस तरीके से फिल करना है और वो कौन-कौन से आइटम्स हैं जो हमें एग्जामिनेशन हॉल्स के अंदर कैरीज करने हैं और एग्जामिनेशन हॉल में एग्जाम देते टाइम हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना है। ये एक कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो हर एक कैंडिडेट के माइंड में बिल्कुल खटकते हैं। सो, आज के इस सेशन के अंदर मैं आपके ये सारे क्वेश्चंस का क्लैरिफिकेशन आपको देने वाला हूं कि क्या-क्या चीजें हैं जो आपको करनी है एग्जामिनेशन हॉल में और क्या-क्या ऐसी चीजें जो आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है और OMR Sheet को किस तरीके से फिल करना है। And it is just going to be a very helpful for all of you. तो सबसे पहले बेटा हम लोग बात करेंगे OMR Sheet के अंदर। जैसे कि आप सब जानते हो यूपीएससी के सीडीएस और NDA का जो एग्जामिनेशन होता है बेटा वो एक ऑफलाइन मोड के थ्रू होता है और ऑफलाइन मोड के अंदर हमें OMR Sheet fill करनी होती है। OMR Sheet के अंदर बहुत सारे कॉलम्स होते हैं और उन कॉलम्स को हमें रफली अपने हैंड से फिल करना पड़ता है। तो कैसे हमें वो फिल करना है वो सब चीजें मैं आपको बताने वाला हूं और क्या-क्या चीजें हमें कैरीज करनी है वो सब मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले बेटा एक चीज आपको याद रखना है, जो एग्जामिनेशन हॉल में आप जाओगे वहां पर आपको जो OMR Sheet दी जाएगी वो कुछ इस तरीके से रफ फिगर मैंने आपके सामने यहां पर आपको दिखाई है, ऐसी कुछ होगी। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि एग्जैक्टली ऐसी सेम होगी, लगभग इससे मिलती जुलती होगी। जैसे मैंने यहां पर एक सैंपल आपके सामने रखा है NDA एग्जामिनेशंस के लिए, सिमिलर वे में एक अनदर एग्जाम्पल मैंने आपके सामने रखा है, सैंपल रखा है फॉर the CDS examination. इसके अंदर यदि हम OMR Sheet के अंदर बात कर रहे हैं बेटा, बहुत सारे कॉलम्स आपको यहां पर बिल्कुल क्लियरली ऑब्जर्व्ड दिखाई दे रहे होंगे, तो उनको कैसे कैसे फिल करना है मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले अगर राइट फ्रॉम the beginning आप देखोगे, फॉर एग्जांपल जो सैंपल मेरे पास है मैं उसको आपको बताता हूं, तो यहां पर एक आपको दिखाई दे रहा होगा सब्जेक्ट, है ना। जैसे अगर हम NDA एग्जामिनेशंस वाले बच्चों की बात करते हैं, उनका फर्स्ट पेपर अगर बात कर रहे हैं मैथमेटिक्स का है, तो आप यहां पर सब्जेक्ट का नाम लिखोगे, जो भी आपका सब्जेक्ट है, मैथमेटिक्स है तो मैथमेटिक्स यहां पर लिखोगे। नेक्स्ट पेपर आपका जैसे जीएटी का है, है ना, जनरल एप्टीट्यूड जो भी आपका टेस्ट है जिसके अंदर इंग्लिश और पूरी आपकी जीएस आती है, तो आप जीएटी का पेपर यहां पर मेंशन करोगे फॉर NDA. ऐसे मैं भी सीडीएस वालों को भी बताऊंगा। अच्छा, जैसे फॉर एग्जांपल अभी आपने मैथमेटिक्स की बात कर रहे हैं तो फॉर एग्जांपल मैंने यहां पर मैथ लिख दिया।
ठीक है, आपका हर एक कैंडिडेट का सेंटर पड़ा होगा रिस्पेक्टिव, तो सेंटर कोड भी होता है। जैसे मैं यहां पर बात कर रहा हूं, यहां तो सेंटर नेम है, किसी किसी OMR Sheet के अंदर सेंटर कोड का ऑप्शन होता है। अगर सेंटर कोड का ऑप्शन है तो आप सेंटर कोड यहां फिल करोगे, सेंटर का नेम लिखा है तो आप सेंटर का नेम लिखोगे। तो मैं यहां बात कर देता हूं, अगर सेंटर नेम मेंशन किया होगा बेटा तो आप सेंटर का नेम मेंशन करोगे, अगर कोड मेंशन है बेटा तो कोड मेंशन। अब सर ये कोड कहां से मिलेगा? जो आपका एडमिट कार्ड है बेटा वहां पर मेंशन किया जाता है, या फिर जो भी इन्विजिलेटर आपकी क्लास के अंदर आया हुआ होगा वो डेफिनेटली आपको बताएगा कि सेंटर कोड ये है, सेंटर का नेम ये है। जो भी आपको कॉलम दिया होगा बेटा आपने वो फिल करना है। उसके बाद उसके बाद क्या करना है बेटा, आपको जब भी पेपर मिलेगा, पहले तो आपको OMR Sheet मिलेगी, OMR Sheet के बाद आपको पेपर मिलेगा। तो जब आपको पेपर मिलेगा तो उसके ऊपर आपका बुकलेट कोड लिखा होगा कि टेस्ट बुकलेट ए है या बी है या सी है या डी है। फॉर एग्जाम्पल आपके टेस्ट बुकलेट ए है तो आप ए वाले को एनसर्कल्ड कर दोगे, ठीक है, ये याद रखना। अब बहुत से बच्चों के दिमाग में ये क्वेश्चन आएगा, सर एनसर्कल किससे करना है, पेन से करना है, पेंसिल से करना है, किससे करना है? सो आप जानते हो एग्जामिनेशन हॉल के अंदर आपकी जो एडमिट कार्ड आपको मिला है उस पर एंटायर डिस्क्रिप्शंस या डिटेल्स लिखी हैं, इंस्ट्रक्शंस लिखी हुई है कि आपको ब्लैक बॉल पेन कैरी करना है या पेंसिल कैरी करनी है, वो क्लियरली लिखा हुआ है। जो भी इन्विजिलेटर होगा वो भी आपको बताएगा कि आपको इससे फिल करना, आपका ऑप्शन है ब्लैक पेन या पेंसिल से, आप जिससे भी फिल करना चाहते हो उससे आपको फिल करना है। अच्छे से इसको गोला करेगा, पर इतना डार्कन भी मत कर दीजिएगा कि आप इस गोले को फाड़ ही दो, ये बहुत ध्यान रखना। नॉर्मल हाँ कि लगे कि गोला हो गया, बस इतना आपने फिल करना है बेटा, ठीक है। दूसरा सब्जेक्ट कोड यहां पर आपका लिखा होगा, टेस्ट बुकलेट के बाद एक सब्जेक्ट कोड लिखा होता है। ये सब आपको कहां पर मिलेगा, आपका एडमिट कार्ड जो होता है उस पर भी सब्जेक्ट कोड आपका मेंशन होगा। जैसे मैथमेटिक्स का सब्जेक्ट कोड होगा, आपका जीएटी का होगा, या आपका जो भी आपको टेस्ट बुकलेट मिली है उस पर भी सब्जेक्ट कोड वगैरह लिखा हुआ होता है। बाकी एडमिट कार्ड में भी आपका सब्जेक्ट कोड लिखा होगा जब भी आपका पेपर होगा। तो फॉर एग्जाम्पल सब्जेक्ट कोड आपका जीरो वन है तो आपने जीरो वन पर एनसर्कल कर दिया इस तरीके से। नेक्स्ट है बेटा आपका roll number. Please kindly pay attention, roll number बहुत सिंसियरली, बहुत सटीक तरीके से आपको फिल करना है। आपका एडमिट कार्ड के ऊपर रोल नंबर लिखा है, फॉर एग्जांपल one two three four five six seven, यहां पर सेवन डिजिट का लिखा है। अब वन है तो वन के नीचे आपने वन पर एनसर्कल करना है, टू है तो टू वाले को गोला बनाना है, थ्री है तो थ्री वाले को, फोर है तो फोर वाले को, फाइव है तो बेटा फाइव वाले को, सिक्स है तो सिक्स वाले को, सेवन है तो सेवन वाले को, इस तरीके से आपने गोला बनाना है।
याद रखना, इस पर ओवर राइटिंग बिल्कुल भी मत करना, रोल नंबर पर ओवर राइटिंग बिल्कुल भी मत करना बेटा। बहुत क्लियरली कई बार एग्जाम्पल ऐसा हो जाता है कि आपने फॉर एग्जाम्पल यहाँ सेवन पर कर रहा था, आपने बाई चांस सिक्स पर कर दिया, तो काटा पीटी अगर आप कर दोगे बेटा रिस्क है बहुत ज्यादा, याद रख लेना। व्हाइटनर व्हाइटनर्स यहां पर आप इस्तेमाल करना अलाउड नहीं होता है, तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूं आप इसको स्क्रैच कर कर ऐसे भी मत करिएगा बेटा, बिल्कुल याद रख लीजिएगा, क्योंकि ये सब एक ओएमआर मशीन्स के थ्रू चेक होती हैं। ये सारी के सारी जो शीट्स होती है वो वो सिर्फ कोड वही लेता, अगर किसी के अंदर आपको किसी भी कॉलम के अंदर दो इंसर्कल दिखाई देते हैं वो उसको नेग्लेक्ट कर देता है। सो, बहुत इंफॉर्मेशन को बहुत सिंसियरली और केयरफुली आपको फिल करना है, याद रखना रोल नंबर वाली इंफॉर्मेशन को। सीरियल नंबर भी आपको गिवन होगा बेटा, या आपकी बुकलेट वगैरह पर गिवन होगा, जो भी अगर आपका सीरियल नंबर गिवन है, अगर ये आपके उसके अंदर ऑप्शन है तो आपने सीरियल नंबर ऑप्शन डालना है। अगर आपकी omr sheet पर सीरियल नंबर नहीं है तो जहां पर भी सीरियल नंबर नहीं है आपको कोई जरूरत नहीं है फिल करने की। तो उसके बाद नीचे आप जाकर देखोगे यहां पर कुछ सिग्नेचर्स आपको करने होंगे, अपना नाम लिखना होगा। तो बेटा वहां पर पढ़ लेना, आपके नाम के आगे अगर लिखा है कि आपको नाम कैपिटल लेटर्स में लिखना है तो कैपिटल लेटर में ही नाम लिखना, और अगर वहां पर क्लियरली लिखा है कि नाम जो है आपको वो एक फास्ट मतलब रनिंग हैंडराइटिंग में लिखना है तो रनिंग हैंडराइटिंग में ही आप लिखोगे बेटा। उसमें स्मॉल और कैपिटल कैपिटल लेटर है वो देख लेना क्या लिखा है। कैपिटल लेटर लिखा है तो कैपिटल में, अनटिल एंड अनलेस कैपिटल नहीं लिखा तो आप रनिंग हैंडराइटिंग में जैसे अपना नाम लिखते हो वैसे लिख देना। दूसरा, सिग्नेचर आपका मांग रहा होगा, जब आपने अपना फॉर्म फिल किया होगा तो वहां पर आपसे सिग्नेचर अपलोड कराए गए होंगे, तो जैसा सिग्नेचर आपने एडमिट कार्ड के अंदर कर रखा है हूबहू वैसा ही सिग्नेचर यहां पर करना, कोशिश ये करना सिग्नेचर चेंज मत कर देना बेटा, ये याद रख लेना। दूसरा, वो थंब इंप्रेशन मांगता है, उसने क्लियरली बोल रखा है लेफ्ट हैंड थंब इंप्रेशन, तो लेफ्ट हैंड ही थंब इंप्रेशन देना है, ठीक है बेटा। तो थंब इंप्रेशन बहुत क्लियरली आपको देना है, क्लियर। जो डेट उसने लिख रखी है डेट आपने मेंशन करनी है, और यहां पर फिर जो भी इन्विजिलेटर आपके क्लास में होगा वो अपने सिग्नेचर्स यहां पर करके जाएंगे। इसमें मोस्ट इंपोर्टेंट क्या बेटा, बुकलेट सीरीज बहुत अच्छे से भरना, ए है तो ए भरना, बी है तो बी है, और रोल नंबर बहुत, ओवर राइटिंग बिल्कुल भी मत करना। Same for the CDS examinations के लिए बेटा आप अपना सब्जेक्ट कोड भरोगे, जैसे आईएमए के लिए जा रहे हैं, एएफए के लिए या फिर नेवल अकेडमी के लिए, उनके तीन पेपर होंगे बेटा, है ना। इंग्लिश का होगा, जीएस का होगा और मैथमेटिक्स का होगा, तो उनके तीन शिफ्ट में होंगे। और जो ओटी वाले उनके दो ही पेपर होगा, मैथमेटिक्स का नहीं होगा। तो आपने सब्जेक्ट का नाम रेस्पेक्टिव यहां पर डालोगे, जो भी सेंटर कोड होगा, सेंटर नेम होगा वो यहां पर डालोगे, बुकलेट सीरीज को आप एनसर्कल करोगे, जो भी सब्जेक्ट कोड गिवन होगा बेटा उसको एनसर्कल करोगे, रोल नंबर को एनसर्कल करोगे, जो भी आपका रोल नंबर होगा। सेम नीचे अपना नेम कैपिटल लेटर में लिया तो कैपिटल में, रनिंग हैंडराइटिंग में दिया तो रनिंग में, अनटिल अनलेस सिग्नेचर जैसा आपका पेपर के अंदर एडमिट कार्ड में आपने डाला है सेम वैसे ही सिग्नेचर आपने यहां पर करना है। और लेफ्ट हैंड थंब इंप्रेशन बोला तो लेफ्ट हैंड ही देना है, राइट बोला तो राइट ही देना है।
दूसरा, इंस्ट्रक्शंस पढ़ लेना, OMR Sheet के नीचे लिखा होता है कि आपको OMR Sheet जो फिल करनी है वो ब्लैक पेन से करनी है या पेंसिल से करनी है, वो इंस्ट्रक्शन बहुत फॉलो कर लेना, देख लेना, लिखा हुआ होता है। और अगर आपको किसी पॉइंट ऑफ इंस्टेंट पर कोई भी डाउट होता है तो आपकी क्लास में जो भी इन्विजिलेटर आया है आप उससे बिल्कुल बेझिझक पूछ लीजिए, मैम यस सर, ये जो फिल करना है ये ब्लैक पेन से करना है या या पेंसिल से करना है। हालांकि अगर आप पढ़ोगे इंस्ट्रक्शंस को, नीचे कहीं ना कहीं लिखा होता है या ऊपर कहीं ना कहीं लिखा होता है, you have to use this and this और आइदर दिस और दिस, ठीक है बेटा। तो ये चीज याद रख लेना। मैं फिर से बोल रहा हूं, रोल नंबर बहुत अच्छे से फिल करना, सब्जेक्ट कोड और टेस्ट सीरीज कोड, ये भी जो आपका आपका है वो बहुत अच्छे से आपको फिल्ड करना है बेटा, ये याद रखना है। अब अब बात करते हैं कुछ ऐसी चीजों की जो बहुत इंपॉर्टेंट है। चेकलिस्ट के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं क्या क्या आपको कैरीज करनी है एग्जामिनेशन हॉल में जाने से। तो द नाइट बिफोर की बात कर लेते हैं, मतलब एग्जाम देने से एक रात पहले की बात कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम लोग बात कर लेते हैं, कुछ मैंने उनको कैटेगरीज में डाला है, मास्टर पैकर की कैटेगरीज में मैंने यहां पर डाला है। मास्टर पैकर्स में क्या है बेटा, फॉर एग्जाम्पल आप NDA का एडमिट कार्ड या अगर आपके पास सीडीएस का एडमिट कार्ड है, आप सीडीएस एग्जामिनेशन जा रहे हो तो प्लीज अपने एडमिट कार्ड का फोटोस्टेट प्रिंट आउट अपने पास रख लीजिएगा। ऐसा बिल्कुल भी मत करना कि सेंटर में चले जाएंगे, वहां अगल बगल में कोई फोटोस्टेट की शॉप होगी वहां कर लेंगे, फिर भटकते फिरोगे, फिर बीपी हाई हो जाएगा, किसी का बीपी लो हो जाएगा, कोई वहीं पर लेट जाएगा, कोई कहीं पर करेगा, फिर रोएगा धोएगा। बेटा ऐसा मत करना, एक रात पहले प्लीज अपने एडमिट कार्ड का प्रिंट आउट निकाल लेना। दूसरा, वैलिड फोटो आईडी प्रूफ भी रख लेना बेटा। आपने फॉर्म फिलिंग करते टाइम जो आईडी प्रूफ दिया था, आधार कार्ड दिया था तो आधार कार्ड का ओरिजिनल, ओरिजिनल की बात हो रही है बेटा, ठीक है, सच एज आधार कार्ड और पैन कार्ड जो भी आपने था ओरिजिनल रख लेना बेटा अपने पास। जो भी आपने वहां पर सबमिट किया था फॉर्म फिलिंग करते टाइम, जो एडमिट कार्ड में जो भी आईडी नंबर लिखा है वही सेम आपने कैरी करना है, ओरिजिनल। मैं फिर से बोल रहा हूं ओरिजिनल, ठीक है बेटा, क्लियर है। दूसरा एक चीज और याद रख लेना, ठीक है, बहुत से बच्चे ऐसे करते हैं कि वो इंटरनेट की जो आधार कार्ड कॉपी होती है उधर से इंटरनेट का बनवा कर रख लेते हैं, कई बार प्रॉब्लम क्रिएट कर लेते हैं, तो ट्राई करेगा ओरिजिनल अपने पास रख लो, ठीक है। आपके पास पेंसिल शार्पन्ड होनी चाहिए, कम से कम दो पेंसिल तो लेकर जाइएगा, या ब्लू या ब्लैक पेन जो भी आपको इंस्ट्रक्शंस में गिवन है बेटा वो प्लीज कैरीज करेगा। इरेजर अगर आपके पास है तो इरेजर्स भी जरूर लेकर जाएगा, इंस्ट्रक्शंस में आप लिख लीजिएगा, ठीक है। और अच्छा पेंसिल हो, अच्छी क्वालिटी की पेंसिल हो, ऐसी नहीं हो घटिया फटिया सी पेंसिल छोटी मोटी सी आपने ले ली, चलो चल ले, ठीक है बेटा, खरीद लेना प्लीज, मैं आपसे हम्बल रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। या ब्लू या ब्लैक बॉल पेन जो भी आपका इंस्ट्रक्शंस में लिखा पढ़ लेना वहां पर जो भी आपको कैरी करना है, ठीक है। बिल्कुल भी लास्ट मिनट पर पैनिक मत करना, हाय राम ये तो मैंने लिया ही नहीं, पड़ोसी से मांग रहे हो, अड़ोसी से मांग रहे हो, मैडम से मांग रहे हो, ऐसा मत करना बेटा, प्लीज do remember, ये याद रख लेना। नेक्स्ट आता है बेटा लोकेशन, ठीक है। बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिनका centre out of the district गया होगा या आउट ऑफ द स्टेट गया होगा।
तो एक, एक दिन पहले आप अपने सेंटर पर डेफिनेटली पहुंच जाओ और कोशिश कर सको एक दिन पहले अगर आप पहुंच गए हो तो एक बार अपने सेंटर पर विजिट कर लो, ताकि आपको पता चल जाए रूट मेरे को किस रूट से कैसे कैसे जाना है। तो जैसे पेपर आपका एक तारीख में है, कल इकतीस तारीख है बेटा, तो इकतीस तारीख में एक बार अपने सेंटर पर जाकर देख लीजिएगा, सुबह के टाइम, शाम के टाइम, दोपहर के टाइम, जब भी आपको मिले कि मुझे किस कैसे कैसे रूट, ताकि ऑन द डे आपको पैनिक बिल्कुल भी ना हो, याद रख लीजिएगा, और आप अपना टाइम वेस्ट ना कर लो। एक तो चीज आपको ये याद रखनी है। Next, beauty sleep is key. जिस दिन आपका पेपर है एक तारीख में, एक तारीख से पहले इकतीस तारीख की रात को भाई सो जाना अच्छे से। पता चला सोई नहीं, टेंशन में बीपी अप डाउन हो गया है, हाय राम वाली सिचुएशन हो रही है, पेपर में जाके तुम्हें नींद आ रही है, वहां जाकर तुम सो गए हो, खराटे मार रहे हो। प्लीज बेटा ऐसा मत करना, एक अच्छी हेल्दी स्लीप लेके जाना। अब पेपर में आपको अच्छा परफॉर्म करना। अब ये मत सोचो यार मैं पढ़ा नहीं, भाई अब हो गया जितना पढ़ना था, जो पढ़ना था पढ़ लिया आपने। कुछ भी नया एक्सपेरिमेंट मत करना कि कल के दिन ही आप हिस्ट्री लेकर बैठने लग जाओ, कल ही उधेड़ दूंगा पूरी हिस्ट्री, थारा भाई जोगिंदर बन जाऊंगा, पूरी हिस्ट्री कल ही उधेड़ दूंगा। ऐसा मत करना भाई, ठीक है भाई, क्लियर है, पहले मैं आपसे बता रहा हूं। अब कुछ भी नया सब्जेक्ट एक्सपेरिमेंट मत करना, जो पढ़ लिया पढ़ लिया है, अपने माइंड को रिलैक्स करिए, बिल्कुल टेंशन फ्री रहिए। अगर आपका माइंड रिलैक्स्ड होगा तभी आप प्रिपेयर में अच्छा परफॉर्म कर पाओगे, अनटिल एंड अनलेस कबाड़ा कर दोगे, याद रख लीजिएगा बेटा, please don't do that, experiment मत करना, ठीक है। थारा भाई चकुंदर बनने की कोशिश बिल्कुल भी मत करना, डेयर करने की कोशिश मत कर लेना प्लीज, मैं आपसे हम्बल रिक्वेस्ट कर रहा हूं सभी से, चाहे आप सीडीएस के हो या फिर NDA एग्जामिनेशंस के बच्चे हो, क्योंकि आपका अच्छा बुरा आपके हाथ में ही है। अगर आप अपने माइंड को बिल्कुल रिलैक्स रखोगे, थिंक पॉजिटिव करोगे, गुड फॉर द सोचोगे तो अच्छा ही आपका होगा। और अगर आपके दिमाग में बिल्कुल टेंशन रहेगी तो पेपर का आप कबाड़ा कर दोगे, थारा भाई चकुंदर बना दोगे, ठीक है भाई। तो ये बिल्कुल भी कोशिश मत करना प्लीज, एक अच्छी स्लिप जरूर लेना। नेक्स्ट, अब बात कर लेते हैं शिफ्ट टाइमिंग्स वगैरह की। ऑन द डे, जिस दिन आपका पेपर होगा उस दिन क्या है। NDA वाले बच्चों का दो पेपर है, एक मैथमेटिक्स का और जीएटी का। सीडीएस वाले बच्चों के तीन पेपर होंगे, अगर आईएमए वाले हैं, आईएनए वाले, एफए वाले तीन है, बाकी ओटीए वालों के लिए दो है। आपको क्लियरली मेंशन किया होगा आपका शिफ्ट टाइमिंग, है ना। जैसे फॉर एग्जांपल NDA वाले बच्चों की एक मॉर्निंग शिफ्ट में होगा और एक आफ्टरनून शिफ्ट में होगा, जैसे दस से साढ़े बारह बजे वाली है और एक दो से साढ़े चार बजे वाली है। प्लीज जो टाइमिंग यहां लिखी है कि रिपोर्टिंग टाइम साढ़े नौ पचास, मतलब ये लिखा है, लेकिन आप एक चीज याद रख लेना, आप अपने एग्जामिनेशन हॉल पर या एग्जाम सेंटर पर कोशिश कर लेना बेटा, आप एटलीस्ट डेढ़ घंटे पहले पहुंच जाओ। हालांकि अगर हम लोग बात कर लेते हैं, आपके एडमिट कार्ड में लिखा होगा थर्टी मिनट के से पहले पहले आपको एग्जामिनेशन हॉल में पहुंचना है, है ना। मतलब जैसे 10 बजे है तो साढ़े नौ बजे के आसपास आपको क्लियरली मेंशन किया गया होगा कि भाई एग्जामिनेशन हॉल पर आपकी एंट्री बंद कर दी जाएगी, है ना, ये याद रख लेना। साढ़े नौ बजे के बाद एंट्री बंद कर दी जाएगी आपकी, गेट वगैरह बंद कर दिए जाएँगे 9:50 वगैरह पर। तो ये जो रिपोर्टिंग टाइम ये 9:50 लिखा है ये प्लीज हटा दीजिएगा। यहाँ पर जो भी आपका साढ़े नौ बजे का टाइमिंग है वो याद रख लेना बेटा, ठीक है, क्लियर। आधे घंटे का टाइम आपके एडमिट कार्ड पर लिखा होगा, उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करना। जैसे सेकंड शिफ्ट का है तो कोशिश कर लेना भाई यहाँ पर आप कोशिश करना भाई यहाँ पहुँच जाओ, ठीक है। ऐसा बिल्कुल मत करना पहला पेपर देकर आप दे के आ गए हो, अरे यार अभी तो बहुत टाइम बाकी है, अभी तो डेढ़ घंटा बाकी है, चलो ताजमहल देख के आते हैं, चलो लाल किला देख के आते हैं, चलो लोधी गार्डन देख आते हैं, कुतुब मीनार देख आते हैं, चलो हुमायूं टॉम देख आते हैं, अभी तो डेढ़ घंटे का है। पेपर देने के बाद घूमने मत चले जाना भाइयों, पेपर देने के बाद वहीं बैठे रहना, रिलैक्स करना, कुछ खा पी लेना, बिल्कुल अपने माइंड को रिलैक्स रखना। ऐसा भी मत करना पहला पेपर खत्म हुआ आंसर की मैच करने लग गए हो गया भाई जो होना था, उसकी टेंशन में पुराने जो पहला पेपर हो चुका है उसकी टेंशन में अगले पेपर को बर्बाद मत करो। जो पहला पेपर हो गया हो गया, रिलैक्स, कोई मैच मैचिंग मत करो, चुपचाप बैठो, माइंड को सेंट्रलाइज करो, मेडिटेशन करो, हो सके कोई पेड़ के नीचे छाया के नीचे बैठ जाओ, पानी पियो अच्छे से अच्छा, ज्यादा से ज्यादा पानी पियो, फ्रूट्स वगैरह वहाँ पर खाओ। आंसर की आंसर की अभी मत मैच करना बेटा, please, it's being humble request, ठीक है। सेम फॉर द, अगर यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं सीडीएस वाले बच्चे, सो कोशिश करना बेटा कम से कम, मतलब ये आप मान लीजिए कि आपके साढ़े आधे घंटे पहले, आप ये मान लीजिए कम से कम आधे घंटे पहले आपका सेम यहाँ पर आप मान लीजिए कि भाई कम से कम आधे घंटे पहले, और आपको भी यहाँ एग्जाम में कोशिश ये करना बेटा डेढ़ घंटे पहले आप बिफोर पहले पहुँच जाओ अपने एग्जामिनेशन सेंटर में। सर कहाँ करेंगे डेढ़ घंटे पहले बैठ के, सर वहाँ तो हम बोर हो जाएँगे ना, वहाँ कोई है ना कुछ होगा, सर कैसे करेंगे, सर हम तो बैठ, हम तो डेढ़ घंटे पढ़ भी नहीं पाते हैं। भाई जिंदगी का सवाल है, भविष्य का सवाल है, पहुँच जाना बेटा, कुछ नहीं पता, संडे वाला दिन होता है, ट्रैफिक्स भी मिल सकता है, कुछ भी घटनाएँ घट सकती है, तो कोशिश करना अपने घर से पहले जल्दी निकल लो और ये अंदाजा लगा लो कि भाई मेरे को डेढ़ दो घंटे पहले सेंटर पर पहुँचना, वहाँ जाकर मैं टाइम स्पेंड कर लूँगा, बैठ जाऊँगा, बट मैं अपना टाइम रास्ते में वेस्ट नहीं करना चाहता हूँ या नहीं करनी चाहती हूँ, तो प्लीज बेटा ये याद रख लेना, इट्स बिग हम्बल रिक्वेस्ट, तो टाइम पर पहुँच जाना बिल्कुल याद रखना, ठीक है। चले अब, अब एग्जाम के अंदर की हम लोग बात करते हैं क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। भाई एक तो सबसे पहली चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, डिफरेंट सेट्स होते हैं पेपर के अंदर और हर सेट्स में क्वेश्चंस के पैटर्न्स जो होता है अलग-अलग जगह प्लेस्ड होते हैं। किसी सेट में इजी क्वेश्चन बिगिनिंग में आ जाते हैं, किसी सेट में इजी क्वेश्चन लास्ट में आते हैं, किसी क्वेश्चन सेट में इजी क्वेश्चंस बीच में आ जाते हैं।
अगर सपोज करो मान लो किसी सेट में हार्ड क्वेश्चन बिगिनिंग में आ गया, भाई देखना आपसे तीन चार क्वेश्चन नहीं बने तो हमारी ह्यूमन बॉडी का नेचर होता है, हमारा मोराल एकदम से डाउन हो जाता है। भाई पैनिक नहीं लेना उस टाइम पे। अगर मैं अपना जनरल एक्सपीरियंस बात करता हूँ भाई, जिस टाइम पे मैं फर्स्ट टाइम NDA या सीडीएस एग्जामिनेशन गया था तो मेरे को खुद को याद है मैथमेटिक्स का मेरा पहला पेपर था। पहले पेज पर तीन चार क्वेश्चन थे, तीन चार में से मेरे से एक भी क्वेश्चन नहीं बने थे। ठीक है भाई, नहीं बने थे मेरे से एक भी क्वेश्चन तीन चार क्वेश्चन में से। तो उसके बाद मैं जब अगले पेज पे गया, अगला क्वेश्चन मेरे को आता था, लेकिन मैं थोड़ा सा घबरा गया, पैनिक में आ गया। भाई क्या है, मैं लिटरली एक मिनट के लिए रेस्ट लिया, मैंने बोला काम डाउन भाई, ऐसे तो होगा नहीं। बिल्कुल मैंने सोचा नहीं हुआ कोई बात नहीं, इजी क्वेश्चन आ गए होंगे। जो जो क्वेश्चन मेरे से आते रहे उसके बाद मैं धड़ाके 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 से मैथमेटिक्स से क्वेश्चन किया, ठीक है। और मैं लिटरली बता रहा हूं उस टाइम पर मैं करीबन ठीक ठाक क्वेश्चन करके आया था, अच्छा हुआ था पेपर, सिलेक्ट भी हो गया था उस रिटर्न में, ठीक है। तो प्लीज मैं आपसे सिंपल रिक्वेस्ट, आपको जो क्वेश्चन आता है आप करते रहिए, करते रहिए। एक चीज रखना बेटा, जो क्वेश्चन आप कर लो ना बेटा उसको टिक मार लेना, ताकि आपको याद रहे क्वेश्चन मैंने कर लिया है। और अगर किसी क्वेश्चन में आपको लग रहा है भाई ये टाइम कंज्यूमिंग है, दो तीन मिनट के बाद आपने क्वेश्चन देखा यार फंस रहा है कहीं पर, थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है, मैं सारा टाइम इस पर वेस्ट नहीं करता, उस क्वेश्चन पे ना गोला लगा लीजिएगा। गोले का मतलब आप समझ जाओगे कि यार ये मैं ना बाद में कर लूंगा, मेरे को आता है थोड़ा सा लेकिन मैं बाद में कर लूंगा। और जो क्वेश्चन आपको लग रहा है भाई ये मेरे से बिल्कुल नहीं होगा, मुझे नहीं करना, क्रॉस मार देना, सीधा छोड़ देना। ये आपको पहचान आ जाएगा कि यार ये मेरे को करने नहीं करने, ये छोड़ने थे, ये मैंने कर लिया, ठीक है। और एक चीज याद रखना बेटा, प्लीज वन गो में, जैसे NDA वाले बच्चों का ढाई घंटे का पहला पेपर है मैथमेटिक्स का, और सीडीएस वाले बच्चों की यदि हम बात कर रहे हैं तो उनका दो घंटे का पेपर है पहले वाला बेटा। तो it's being humble request to each and everyone, please one go में अपना पूरा पेपर जरूर पढ़ लेना। ऐसा नहीं है कि आप ढाई घंटे या दो घंटे के अंदर पूरा पेपर ही नहीं पढ़ पाए। Don't do that bullshit in the examination, don't do, don't do बेटा। प्लीज एक याद रखना बेटा, पूरा पेपर पढ़ लो। ढाई घंटे वाले कोशिश करो दो घंटे में पूरा पेपर तो देख लो, लास्ट के आधे घंटा आपका जो बचेगा वो क्वेश्चन जो आपने गोला लगाए थे उनको कर लेना, ठीक है। सेम फॉर द सीडीएस वाले बच्चे, कम से कम बेटा लास्ट में आधा घंटा अपना जरूर बचा के रखना, जो क्वेश्चन आपसे नहीं होते वो कर लो। जीएस के पेपर में आपको सीधा एक सिंपल बोलना चाहूंगा बेटा, आपको जो क्वेश्चन लगता है मेरे से हो जाएगा करना, नहीं होता स्किप मार देना बेटा। GS is being a lollipop जो आपको फंसाएगा और फंसा कर आपके नेगेटिव मार्क्स कराएगा, याद रखना। Don't do that, don't try to do that. आता है करो, नहीं आता छोड़ दो बेटा। हाँ आप रिस्क ले सकते हो, चार पांच परसेंट का रिस्क पेपर के अंदर ले सकते हो, लेकिन ऐसा बुलशिट मत करना कि फिफ्टी परसेंट का आप, आप रिस्क लेकर चलो। चार पांच परसेंट का किसी क्वेश्चन में आप रिस्क ले सकते हो। फॉर एग्जाम्पल कोई क्वेश्चन ऐसा है जिसमें से दो तीन ऑप्शन एलिमिनेट हो गए, दो ऑप्शन बच गए, आपको लग रहा है नहीं यार मैं डैम श्योर हूं यहां पर इसका आंसर यही है, एलिमिनेशन करने का दो ऑप्शन बच गए तो आप वहां पर ले सकते हो, ये चीज रखना।
अनदर वन इंपॉर्टेंट थिंग बेटा, बहुत से बच्चे क्या मिस्टेक करते हैं पेपर के अंदर, वो क्या करते हैं पेपर के क्वेश्चन के जो आपने सॉल्व किया उसका आंसर पेपर पे टिक करते रहते हैं। क्या दिमाग लगाते हैं, लास्ट में लगाएँगे गोला, अभी टाइम बर्बाद होता है तो ऐसे ऐसे करने में, और लास्ट में गूगल पूरा का पूरा मतलब खराब कर देते हैं, पूरा का पूरा पेपर खराब कर देते हैं। मतलब सारे के सारे ऑप्शन सही भी नहीं लगाते, मतलब क्रोनोलॉजिकल सीरीज ही पूरी की पूरी भूल जाते हैं। जैसे ए को आंसर लगाना था, बी को आंसर लगाना था, सी को आंसर लगाना था, डी को आंसर लगाना था, भूल जाते हैं। डोंट do that बेटा, डोंट do that, ऐसा बिल्कुल भी मत करना बेटा, please, it's being a humble request sir, सभी से मैं बोल रहा हूं बेटा। साथ के साथ OMR sheet को फिल करते रहेगा। एक क्वेश्चन आपने सॉल्व किया बेटा, तुरंत उस क्वेश्चन को वहां पर एनसर्कल कर देना OMR sheet के। दूसरा क्वेश्चन सॉल्व किया, तुरंत ऑप्शन को, लास्ट में OMR sheet मत फिल करना बेटा, बहुत टाइम पैनिक हो जाता है, वहां पर इन्विजिलेटर आपकी शीट लेने लग जाता है और आप वन का आंसर टू में लगा देते हो, टू का आंसर वन में, थ्री का फाइव में, फाइव का फोर में, ऐसे कर देते हो गड़बड़। प्लीज डोंट do that. साथ के साथ ऑप्शंस को टिक करते रहना, it's being a humble request. साथ साथ बी केयरफुल, ठीक है, अवॉइड द रश, मैंने आपको बताया। प्लान योर ट्रिप्स, है ना बेटा, बिल्कुल रखना, वही मैंने आपको बताया, जामिंग वगैरह हो सकती है तो अर्ली पहुंच जाओ, ठीक है। साथ ही साथ आपको जब एग्जामिनेशन हॉल में जाओ तो कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स नहीं कैरी करना है, ना वॉचेस, ठीक है, डिजिटल वॉचेस वगैरह आप कुछ भी कैरी मत करेगा बेटा, even though digital items, mobile, pager, calculators don't do. हाँ, आपके पास कोई प्रीसियस ऑर्नामेंट्स है जैसे चेन है या कोई रिंग है, है ना बेटा, प्लीज इसको भी निकाल दीजिएगा, वो लोग पहले ही बोल देते हैं। और एग्जामिनेशन हॉल जिस दिन आप पेपर देने जाओ, एक अच्छी कंफर्टेबल ड्रेस पहन के जाना, ऐसी नहीं कि आपने बहुत टाइट ड्रेस पहन ली है और आप बैठने में वहां परेशान हो जाओ, और एक कंफर्टेबल ड्रेस, और ऐसा कुछ नहीं है कि आपको फॉर्मल ड्रेस पहनकर जानी है, नहीं बेटा, आप कुछ भी ट्राउजर्स व्राउजर्स जो भी आपको कंफर्टेबल होता है, आप आपके कंफर्टेबल ड्रेस में जाइएगा। हाँ, एडमिट कार्ड में जो फोटोग्राफ आपको दिया हुआ है बेटा, आप प्लीज अपने साथ फोटोग्राफ जरूर कैरी करके जाइएगा। जो फोटोग्राफ एडमिट कार्ड में आपने लगाया था पेपर देने के टाइम पे, सेम फोटोग्राफ दो तीन आप लेकर चले जाएगा, कलर्ड फोटोग्राफ वो जरूर अपने साथ कैरी कर कर जाएगा। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज याद रख लीजिएगा बेटा, ठीक है, फाइन। नेक्स्ट यदि हम लोग बात कर रहे हैं पेपर के अंदर अब क्या करना है, क्वेश्चंस के इंस्ट्रक्शंस को बहुत अच्छे से पढ़ना है बेटा। कई बार ऐसा होता है मैच द फॉलोइंग वाले क्वेश्चंस आते हैं या स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आ जाते हैं, तीन चार स्टेटमेंट लिखे, उसमें से क्वेश्चन पूछा out of this how many statement are correct, तो बहुत से बच्चे उसमें ऑप्शन होता है only one, only two, only three, only four, all ऐसे करके, है ना, ओनली टू स्टेटमेंट करेक्ट है, ओनली थ्री स्टेटमेंट करेक्ट है, ओनली फोर स्टेटमेंट। बहुत से बच्चे उसको गलत प्रेडिक्ट कर लेते हैं।
वो पूछ रहा है शायद ओनली वन मतलब पहली के लिए, ओनली टू शायद मतलब उसके लिए। आपको कंस्ट्रक्शन पढ़नी है ढंग से। वो ये पूछ रहा है कितनी स्टेटमेंट सही है, तो उसका मतलब यह कि दो स्टेटमेंट सही है, तीन स्टेटमेंट, और वो पूछ रहा है कौन कौन से स्टेटमेंट सही है, तो वन टू थ्री ऐसे करके। तो इंस्ट्रक्शंस बहुत अच्छे से पढ़नी है बेटा हर एक क्वेश्चन की, प्लीज रिमेंबर डे, ठीक है। क्वेश्चंस करने से पहले इंस्ट्रक्शंस को बहुत अच्छे से पढ़ लेना, समझ लेना, ये मैं आपसे बोलूं। मैनेज योर टाइम, मैंने आपको वही कहा, किसी क्वेश्चंस में अगर आपको लगता है बहुत ज्यादा टाइम मेरा कंज्यूमर है, प्लीज बेटा उसको स्किप कर लीजिएगा, गोला लगा लीजिएगा कि मैं इसको बाद में या बाद में करूंगी, है ना बेटा। जो क्वेश्चन नहीं हो रहे इसको स्क्वायर मार दीजिएगा, जो हो रहे हैं उनको राइट मार दीजिएगा, ठीक है। वाइजली अपने डिसीजन लेना, ठीक है। दो ट्रिक्स एमसीक्यूज, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं बेटा जो ट्रिकी होते हैं। फॉर एग्जाम्पल डेफिनेटली कोई क्वेश्चन आपके सामने होता है, आपको उनका आंसर नहीं पता, आपको पता क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, थोड़ा बहुत आपको रफ आइडिया, चार ऑप्शंस दिए होंगे बेटा, उन चार ऑप्शंस को उस क्वेश्चन से रिलेट कर कर देखो, है ना बेटा। चार क्वेश्चंस को उस क्वेश्चन से रिलेट कर कर देखो, यार ये एक ऑप्शन तो यार इससे बिल्कुल रिलेट नहीं है, तो आउट ऑफ टॉपिक है, ये राइट हैंड टॉपिक है, लेफ्ट हैंड टॉपिक है, भाई ये तो है नहीं ऑप्शन एलिमेंट है, यार ये भी नहीं है ऑप्शन एलिमेंट, यार ये थोड़ा थोड़ा मिलता है, यार ये फोर्थ और थर्ड और क्लोजली मिलता है। फिर आपने जो कंसेप्ट पढ़ा उस टॉपिक से रिलेटेड रिवाइंड करेगा अपने माइंड में, हाँ यार ये पढ़ा था, ये पढ़ा था, यार इसका मतलब डैम शोरूम है, इसका आंसर ये है, ऐसे एलिमिनेट करना आपने। हाँ कई बार आपको कंफ्यूजन ऐसे होते हो कि जहां पर आप एलिमिनेट नहीं कर पा रहे, स्किप कर दो बेटा, इट्स बीइंग हम्बल रिक्वेस्ट, ठीक है। आप पांच परसेंट का रिस्क कैलकुलेटेड रिस्क ले सकते हो, ज्यादा कैलकुलेटेड रिस्क मत लेना फॉर द जीएस पेपर, मैं आपको बता रहा हूं बेटा, it's being humble request. Lollipop है जीएस जो आपको फंसाएगा, ठीक है, क्लियर है। चलिए next, review and review again. Last में मैंने आपको बताया बेटा कम से कम तीस मिनट का टाइम अपने पास रखेगा ताकि आप एक बार रिव्यू कर सको कौन से क्वेश्चंस जो क्वेश्चन आपने नहीं लगाए थे। और हाँ, OMR Sheet में अगर कोई क्वेश्चन ऐसा होता है जिसको अभी आप डाउटेड हो, है ना बेटा, और फिर बाद में आपका अचानक से हमारा कई बार ऐसा होता है माइंड स्ट्राइक होता है, अभी और नहीं इसका आंसर तो ये था, लेकिन आप OMR Sheet में गोला भर चुके थे, तो प्लीज को काटेगा मत। आप काट दोगे तब भी दूसरे को गोला भर दोगे, वो वो क्वेश्चन आपका खत्म है बेटा। तो इसलिए OMR Sheet में तभी आप आंसर फिल करेगा जब आप डैम श्योर हो, हंड्रेड परसेंट एश्योर्ड हो कि हाँ इसका आंसर यही है। अनटिल अनलेस मत करेगा, it's being a humble request. और ओएमआर को किसी पॉइंट ऑफ इंस्टेंट पर डैमेज मत करेगा, फाड़िएगा, टीयर वियर मत करेगा, ज्यादा तेजी से गोले मत भरना बेटा, it's being a humble request to each and everyone. और लास्ट में बस आपसे ये है बेटा, प्लीज पेपर को पूरा पढ़ना, इजी क्वेश्चन बिगिनिंग में, लास्ट में, मॉडरेट में, बीच में सबको जा सकते हैं। और अपनी चेकलिस्ट जो भी मैंने आपको बताई है उसको जरूर देख लेना। यही आपसे एडवाइस है, पैनिक बिल्कुल मत लेना, बिलीव इन योरसेल्फ। अगर आप खुद पर विश्वास रखोगे तो ये दुनिया आपको कभी नहीं हरा सकती है, और इस दुनिया में कितने से कितनी विपरीत परिस्थिति आ जाए आप उसको अचीव कर लोगे, उस पर विन ओवर कर लोगे, जीत हासिल कर लोगे। क्योंकि जब आप खुद पर विश्वास रखोगे आपको कोई नहीं रोक सकता, यू जस्ट बिकम अनस्टॉपेबल।
तो रिमेंबर दिस. और एक फौजी का एग्जाम आप देने जा रहे हो, फौज का एग्जाम आप देने जा रहे हो, और फौजी कभी घबराता नहीं है विपरीत परिस्थितियों से। फौजी का माइंड हमेशा कंसंट्रेट रहता है उसके एम की तरफ, और यू ऑल आर फौजी ऑफ defence Wallah. So believe in yourself, panic नहीं लेना सर, घबराहट हो रही है जिंदगी का। आपका बहुत से बच्चों का, NDA वाले बच्चों का पहला पेपर होगा, सीडीएस वाले हालांकि पहले दे चुके होंगे। आप इस एग्जामिनेशन को ऐसे समझो जैसा आप स्कूल का एग्जाम देने जा रहे हो। अगर आप इसको कुछ अलग तरीके से ट्रीट कर कर सोचोगे यार पता नहीं क्या है, तो आप डेफिनेटली पैनिक ले जाओगे। स्कूल के एग्जाम को जस्ट ट्रीट करके सोचना और खुद पर विश्वास रखना, मानना मेरी बात बेटा, कुछ भी अचीव कर सकते हो, कुछ भी। और अगर आपने मेहनत सच्ची लगन से करी थी, आपका गारंटीड है, एश्योर्ड है, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा। और आप सब defence Wallah के स्टूडेंट हो, फौजी हो, और आप सच्चे फौजी हो। खुद पर विश्वास रखना, बिल्कुल भी नकारात्मक सोच को, नेगेटिविटी को अपने पर हावी मत होने देना। स्माइल के साथ अच्छा पानी पीना बेटा, बिल्कुल पानी की कमी मत होने देना। और हाँ, जिस दिन एग्जामिनेशन है आपका पेपर, अच्छा खाना खाकर जाएगा, कुछ ऑयली मत खाई कर जाएगा बेटा। आप ऑयली ठूस लिए हैं, अंडे खा लिए हैं, ये खा लिया, वो खा लिया, वहां जाकर वोमिटिंग जैसी सिचुएशन हो रही है। या आपने ठान लिया आज तो हम व्रत रखेंगे, जब हमारा पेपर पूरा हो जाएगा, हम पास हो जाएंगे तभी उपवास खोलेंगे। उपवास रखने की कोशिश मत करना बेटा, ठीक है। हेल्थ इज वेल्थ, ठीक है, हेल्थ इज वेल्थ। आज तो हम उपवास रखे हैं तभी पेपर खोलेंगे, जब तक हमारा पेपर नहीं हो जाता है। बेटा खा के जाइएगा, अच्छे से रहिएगा, पी कर जाइएगा, बढ़िया मस्त खा पी कर जाइएगा, और तली हुई चीजों को मत खा कर जाएगा। और पेपर के बीच में जब गैप मिलता है तली भुली चीजें मत खाइएगा बेटा, उससे फिर जी मिचलाने लग जाता है, बहुत से बच्चों को वोमिटिंग टाइप का होने लग जाता है। Try to omit that. Fruits खा लीजिएगा, पानी पी लीजिएगा, कुछ जूस पी लीजिएगा, ऐसी चीजें खाइएगा। और ज्यादा मत खा लेना, ठूस लिए हो, फूल गया है, वह कर दिया है, ये भी सब मत कर देना बेटा, <laughs> ठीक है। चलिए, तो इसी उम्मीद के साथ हम सब यही चाहते हैं बेटा, एग्जाम में फोड़ के आना और तोड़ के आना, ठीक है। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। इसी उम्मीद के साथ पैनिक मत लेना बेटा, मैं विराम लेता हूं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, तगड़े रहो।